Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 23 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि श्रीला गणेशन किस राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्यरत है। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर मणिपुर था, बी वाला ऑप्शन। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की current affairs की। पहला अपडेट आपके सामने है, ओडिशा के मुख्यमंत्री ने टी सेतु का उद्घाटन किया है, जो कि उड़ीसा का सबसे लंबा पुल है, किस नदी पर बनाया गया है? तो यहाँ पर जो टी सेतु या टी पुल जो है ये महानदी पर बनाया गया है उड़ीसा के अंदर, जिसे हाल ही में जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है टी सेतु का। यहाँ पर देखिएगा जो टी सेतु है इसको इस तरीके टी सेतु इसलिए नाम दिया गया कि ये टी आकार का बनाया गया है। ये जो ब्रिज है ये टी आकार का बनाया गया है और इसी वजह से इसको टी ब्रिज या टी सेतु नाम दिया गया है। यहाँ पर देखिएगा ये उड़ीसा का अब तक का सबसे लंबा पुल है जो कटक जिले में महानदी पर बनाया गया है, जिसकी लंबाई चौड़ाई यहाँ पर आप देख सकते हैं 3.4 किलोमीटर लंबा है ये, ठीक है। और ये जो पुल है ये बड़म्बा में गोपीनाथपुर, बांकी में बे-, बेदेश्वर को सिंगानाथ पीठ से आपस में कनेक्ट, कनेक्टिविटी प्रदान करता है, ठीक है। फिर देखिएगा नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने 25 दिसंबर को महत्वाकांक्षी मुफ्त स्मार्ट योजना शुरू करने के लिए तैयार है। यहाँ पर जो इस मुफ्त स्मार्टफोन योजना है ये किसके द्वारा शुरू की गई है? ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू की गई है। हाल ही में घोषणा की गई है योगी आदित्यनाथ जी द्वारा कि 25 दिसंबर को जो है लगभग 1 लाख जो स्टूडेंट्स हैं उनको स्मार्टफोन और टैबलेट वितरित किए जाएंगे फ्री में, ठीक है। ये जो योजना है ये स्पेशली जो फाइनल ईयर के जो कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, जैसे कि कोई भी जो कोर्स है बीटेक हो गया आपका, कोई भी मतलब कि यूजी पीजी के कोर्सेज होंगे, ठीक है, तो उनके जो फाइनल जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये योजना शुरू की गई है यूपी सरकार के द्वारा, जिसमें फ्री स्मार्टफोन और जो टैबलेट्स है वो वितरित किए जाएंगे, ठीक है। तो इसका जो पहला जो मतलब कि है जो फर्स्ट स्लॉट है वो 25 दिसंबर को वितरित किया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर भारत सरकार और किसने सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए 442.26 मिलियन यूरो के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौता हुआ है जर्मन बैंक और जो यहाँ पर भारत सरकार है दोनों के बीच में ये ऋण समझौता हुआ है। टोटल 442.26 मिलियन यूरो का ये समझौता हुआ है, जिसका उपयोग सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए किया जाएगा, ठीक है। किसके साथ हुआ है? जर्मन बैंक के साथ। ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा। उसके बाद में देखिए अगला है अपना क्वेश्चन, 22 दिसंबर को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए यहाँ पर 22 दिसंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? राष्ट्रीय गणित दिवस। क्यों मनाया जाता है? फोटो में आप देख रहे हैं श्रीनिवास रामानुजन, ये एक प्रसिद्ध भारतीय गणितज्ञ थे और इन्हीं को सम्मान देने के लिए, इनकी उपलब्धियों को सम्मान देने के लिए, इस तारीख को यादगार बनाने के लिए भारत सरकार ने इसे राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मान्यता दी थी। और 2012 में देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने मद्रास विश्वविद्यालय में रामानुजन की 125वीं जयंती समारोह के दौरान इसकी घोषणा की थी। तो 2012 से जो है इसकी शुरुआत हुई थी जो राष्ट्रीय गणित दिवस है इसे मनाने की, और यहाँ पर इनको यहाँ पर सम्मान देने के लिए जो हमारे प्रसिद्ध महान गणितज्ञ थे ये रामानुजन, इन्हीं की जयंती को यहाँ पर इसकी शुरुआत की गई थी 2012 में। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा 22 दिसंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत में शहरी सेवाओं तक पहुँच में सुधार के लिए भारत और किसने, किस संगठन ने टोटल 350 मिलियन डॉलर के नीति आधारित ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। देखिएगा यहाँ पर जो भारत में शहरी सेवाएं हैं, भारत में शहरी सेवाओं तक पहुंच में सुधार के लिए ये जो समझौता किया गया है टोटल 350 मिलियन डॉलर का, ये एडीबी के साथ किया गया है। किसके साथ? एशियाई विकास बैंक के एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ ये समझौता हुआ है टोटल 350 मिलियन डॉलर का, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नीति आधारित एक ऋण समझौता है ये। उसके बाद में देखिएगा C A D S five double zero हाल की खबरों में रहा है। C A D S five double zero क्या है? तो यहाँ पर देखिएगा ये एक हवाई वितरण प्रणाली है। क्या है? हवाई वितरण प्रणाली है। देखिए यहाँ पर आपको अभी न्यूज में आपने पढ़ा होगा सी ए डी एस जो 500 है ये 500 किलो विस्फोटक को ले जाने में सक्षम है। फोटो में देख रहे हैं एक तरीके से एक पैराशूट है मतलब कि, और इसकी मदद से यहाँ पर ये क्या करता है, इसमें जीपीएस यूज किया गया है। क्या किया गया है? जीपीएस यूज किया गया है। और इसको जो है, इस कोई भी विस्फोटक इसको कहाँ यूज किया जाएगा? भारतीय सेना के लिए यूज किया जाएगा। और इसको डीआरडीओ के द्वारा इसको जो है हाल ही में क्या किया गया है, सफलतापूर्वक इसका परीक्षण किया गया है। इसमें क्या होता है कि एक जीपीएस लगाया गया है और एक राम एयर पैराशूट जो है इसमें स्थापित किया गया है ये, ठीक है। और इसके अंदर क्या है कि कोई भी आप जो है विस्फोटक सामग्री को एक पहले से प्री डिफाइंड जो डेस्टिनेशन है वो फिक्स करके इसके अंदर और वो जीपीएस लोकेशन सेट कर सकते हैं। वहाँ पे ये अपने आप जो है एयर के ज़रिए वहाँ पर ले जाएगा और लोकेशन पर उसको ड्रॉप करेगा। यहाँ पर जीपीएस का सबसे मेन चीज़ यहाँ पर ये है कि इसमें जीपीएस टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है, जिससे कि कहीं पे भी ये जाएगा, जो टारगेट आपने फिक्स किया है, जो जीपीएस लोकेशन आपने फिक्स किया है, उसी पर जाके ये यहाँ पर लैंड करेगा एक्यूरेट जगह पर, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ी यहाँ पर सफलता हासिल की है भारत ने, ठीक है। जहाँ पर जो मतलब कि जो हवा हेलीकॉप्टर्स वगैरह जाने में एक्सेस असक्षम है, वहाँ पर ये, ये जो सामग्री है, विस्फोटक सामग्री, वो ले जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, अमृत महोत्सव श्रृंखला के अठारह सौ सत्तावन के कार्यक्रम को हिस्से में, हिस्से के रूप में भारत का सबसे बड़ा ड्रोन शो हाल ही दिसंबर 2021 में कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये आपका लखनऊ में किया गया है। भारत का सबसे बड़ा ड्रोन शो था जो हाल ही कहाँ पर लखनऊ में आयोजित किया गया है, यूपी में, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, दिसंबर 2021 में तीसरा भारत मध्य एशिया संवाद कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये आपका नई दिल्ली में ही आयोजित हुआ है। हमारे भारत में जो नई दिल्ली है वहीं पर भारत मध्य एशिया संवाद का ये तीसरा संस्करण भी यहाँ पर आयोजित किया गया है। देखिए, भारत मध्य एशिया वार्ता की जो तीसरी बैठक है नई दिल्ली में आयोजित की गई है, हमने डिस्कस कर लिया है। यहाँ पर जो दूसरी बैठक है 2020 की, वो भी भारत की मेजबानी में ही नई दिल्ली में हुई थी आयोजित, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यानी कि 2020 की जो दूसरी बैठक है और तीसरी बैठक जो है हाल ही संपन्न हुई है, दोनों की मेजबानी भारत ने ही की है। भारत और मध्य एशियाई देश जैसे कि कजाकिस्तान हो गया, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान, इन सभी के बीच जो है एक मंत्री स्तरीय संवाद है ये जो भारत मध्य एशिया वार्ता है ये, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य ने I am शक्ति उड़ान योजना की शुरुआत की है? ये योजना शुरू की गई है राजस्थान सरकार के द्वारा। I am शक्ति योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? राजस्थान सरकार ने इस I am शक्ति उड़ान योजना को शुरू किया है। नेक्स्ट है, किस कंपनी ने भारत में रक्षा बकरी फॉक्स नाम से एक बकरी फॉक्स टीका लॉन्च किया है? तो ये किया गया है Indian Immunological Limited. Indian Immunological Limited जो है आई I L, इसी ने ये यहाँ पर बकरी रक्षा फॉक्स नाम से एक बकरी फॉक्स टीका जो है लॉन्च किया है भारत में। नेक्स्ट देखिएगा, मोरमुगाओ से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? क्या नाम है यहाँ पर जो वर्ड है जो हाल ही खबरों में रहा है, मोरमुगाओ। मोरमुगाओ जो है एक P P one five B वर्ग का दूसरा स्वदेशी स्टील्थ विध्वंसक है, ये आपका सही है। जो पी पंद्रह बी वर्ग है उसका ये दूसरा स्वदेशी निर्मित एक स्टील विध्वंसक है और ये जो मतलब कि इसका निर्माण जो किया गया है वो किया गया है जो Mazagon dock ship builders limited है, इसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। और भारतीय नौसेना ने अरब सागर में मोरमुगाओ के लिए हाल ही पहला समुद्री परीक्षण किया था, तो ये भी आपका सही है। तो आपके तीनों ऑप्शन यहाँ पर सही है, तो करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी यहाँ पर सही है। तो मोरमुगाओ क्या है? एक स्वदेशी निर्मित स्टील्थ विध्वंसक है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जब बात करते हैं जो आज की क्विज है, इसका आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन है कि बीते दिनों किस देश ने 2021 का उबर कप जीता था? तो जो भी करेक्ट आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की current affairs. आई होप आपको वीडियो पसंद आई है, तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।